Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का लेक्चर वीडियो में लेकर आ चुका दोस्तों, जिसमें आज क्या पढ़ने वाले हम लोग, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सिक्स स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए एक नया फ्रेश और बेहतरीन चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर फाइव। जी हाँ दोस्तों, हम आ चुके हैं चैप्टर नंबर फाइव। इसका मतलब क्या है, लगातार पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा चैप्टर हमने पढ़ा के कंप्लीट कर दिया है। लेक्चर बाय लेक्चर वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर प्रेजेंट है, आप लोग जाओ बहुत अच्छी तरीके से ढूंढो और पढ़ाई करते रहो। अपना कंसेप्चुअल नॉलेज को जितना क्लियर कर लोगे उतना अच्छा रहेगा। और ये चैप्टर नंबर फाइव का नाम है दोस्तों substances in the surroundings and their status and properties, यानी कि जो भी सब्सटेंस हम अपने आसपास देखते हैं, करेक्ट है, उसका क्या स्टेट है, स्टेट ऑफ मैटर क्या है, वो क्या होता है सब समझाऊंगा, उसकी प्रॉपर्टीज क्या है, ये सभी चीज इस चैप्टर के अंदर बारी बारी से लेक्चर बाय लेक्चर हम लोग पढ़ेंगे। तो आप लोग बस तैयार हो जाओ। आज हमारा पहला लेक्चर है बेसिक इंट्रोडक्शन और बहुत सारे कंसेप्ट आपको इस वीडियो के थ्रू मिलेगी, तो ये वीडियो को बस आप लोग को एंड तक देखना है, बहुत मजेदार होने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं सब्सटेंसेस इन द सराउंडिंग, अब देखो हम एक चीज जानते हैं दोस्तों कि हमारे आसपास जितने भी चीजें होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मैटर बोलते हैं, ठीक है। मैटर का बेसिक मीनिंग क्या होता है, एनीथिंग that occupies स्पेस, यानी कोई भी ऐसा जगह जो स्पेस को छेक लेगा, छे, छेक लेगा मतलब क्या होता है, जमा लेगा। अब जैसे कि ये आ, इतना बड़ा बोर्ड आपको क्या है, ये एक स्पेस है, ठीक है। अब मैंने एक डॉट बना दिया यहाँ पे, तो इसने एक जगह ले लिया। हमारे घर में टीवी रखा होता है, उसने एक जगह लिया होता है, फ्रिज रखा होता है, रेफ्रिजरेटर, वो एक उसने एक जगह लिया होता है, ट्यूबलाइट हो गया, कोई भी चीज़ हो गया, जो भी मेरे सामने दिख रहा है मैं बात कर रहा हूँ। मेरे सामने टेबल है, इधर पे ट्राइपॉड स्टैंड लगा हुआ है, सामने कैमरा लगा हुआ है। तो ये जितने भी चीज़ें आपको दिख रही है, ये कहीं ना कहीं कुछ रूम का जो हिस्सा है वो उसने क्या किया, उस स्पेस को यूटिलाइज किया है, उस स्पेस को कब्जा करके रखा है। तो कहीं ना कहीं matter is anything that occupy space, जिन्होंने स्पेस को ऑक्यूपाई किया, ठीक है, ये समझ में आ गया। अब मैटर तो आपको समझ में आ गया, लेकिन ये जो मैटर होते हैं दोस्तों, इसके भी क्या होते हैं, बहुत सारे स्टेट्स ऑफ मैटर होते हैं। तो ये हम लोग पढ़ेंगे स्टेट्स ऑफ मैटर, ठीक है। और जितने भी वस्तु होती हैं, जितने भी सामान होते हैं, जितने भी चीजें होती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सब्सटेंसेस बोलते हैं। और सब्सटेंसेस मतलब वो अपना जगह तो लेगा, कहीं पे भी आप रखो वो अपना जगह लेगा। तो कहने का मतलब क्या है दोस्तों कि यहां पे जो स्टेट ऑफ मैटर होता है वो तीन टाइप के होते हैं, हमेशा याद रखना। यानी जो भी सामान रखा हुआ है वो या तो सॉलिड होगा, सॉलिड मतलब कड़क होगा, ठोस होगा, मजबूत चीज होगा। जैसे मेरे घर पे आ, सामने ट्राइपॉड रखा हुआ है, इधर रेफ्रिजरेटर रखा हुआ है समझ लो, या फिर जो भी सामान है वो क्या कड़क है, उसको टच करो। अभी सामने ये बोर्ड है, ये बोर्ड ने ये दीवार के ऊपर मैंने बोर्ड फिक्स किया हुआ है। अब ये क्या कड़क है, आप देखोगे टच करो इसको, ये कड़क है, तो ये क्या है, सॉलिड है। तो कोई चीज सॉलिड हो सकती है या फिर कोई चीज क्या हो सकती है, लिक्विड भी हो सकती है, करेक्ट है। वो चीज क्या हो सकती है, लिक्विड भी हो सकती है, या तो वो जो चीज है दोस्तों वो गैस भी हो सकती है। यानी सॉलिड और लिक्विड और गैस, ये तीनों में से कोई भी वो हो सकता है, करेक्ट है। ये चीज समझ में आ गया, सॉलिड, लिक्विड और गैस। तो सॉलिड मतलब कोई चीज कड़क है वो, लिक्विड मतलब कोई ऐसी चीज जो पानी जैसी है, चाहे वो वाटर हो, चाहे वो ऑयल हो, चाहे वो केरोसिन हो, चाहे वो कोई भी चीज हो, अगर वो लिक्विड के फॉर्म में है मतलब पानी जैसा है तो वो क्या है, लिक्विड है। और तीसरा है गैस। हमारे घर में भी गैस होता है, लेकिन उसको हम लोग सिलेंडर में रखते हैं क्योंकि सिलेंडर एक सॉलिड चीज है और गैस कभी भी एक जगह जमा होकर नहीं रख सकता। गैस की एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है जो हम लोग आगे और डिस्कस करेंगे जब हम चैप्टर में आगे बढ़ेंगे, लेकिन गैस की एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है वो एक जगह टिक के नहीं रहता है। सॉलिड क्या होता है ना, ये मार्कर है, अब ये मेरा हाथ है, इसके ऊपर मैंने ये सॉलिड को रख दिया तो ये अपनी जगह पे ऐसे का ऐसे पड़ा रहेगा। लेकिन अगर यहाँ पे जो कोई जगह है उसके ऊपर मैंने गैस रख दिया, अब गैस क्या है देखो, ये मेरे मुंह से क्या निकल रहा है, ये क्या निकला, गैस निकला। कौन सा गैस निकलता है हमारे अंदर से? हमारे अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। व्हेन वी एक्सहेल, हम जब बाहर हवा निकालते हैं तो हमारे अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। अंदर जो लेते हैं वो ऑक्सीजन लेते हैं। ये मैंने बायोलॉजी वाले पार्ट में पढ़ाया हुआ है, साइंस के अंदर बायोलॉजी वाला पार्ट होता है ना, वो मैंने पढ़ाया हुआ है। हम अंदर ऑक्सीजन लेते हैं, बाहर कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, एक गैस है। तो मैंने गैस रखा तो इधर पे है क्या, नहीं, अब वो उड़ गया, क्योंकि गैस एक ऐसा चीज है जो कहीं ना कहीं उड़ता रहता है, वो एक जगह जमा नहीं होता। तो इसी के लिए तीनों चीज जो है हमें स्टडी करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि what you mean by solid, liquid and gases, and this is called as the states of matter. क्या होते हैं, तीन स्टेट ऑफ मैटर होते हैं। एक होता है सॉलिड, कड़क वाला चीज, एक होता है लिक्विड, पानी जैसा चीज, और तीसरा होता है गैस। गैस तो आप जानते ही हो, ठीक है, हवा भी, इसमें भी बहुत सारे गैस भरे हुए हैं, ठीक है, समझ में आ गया। अब यहां पे एक और चीज आपको पढ़ना है दोस्तों कि ये जो स्टेट्स ऑफ मैटर है ये एक दूसरे के साथ चेंज भी होते हैं। अब जैसे कि बहुत सारे ऐसे चीज होते हैं जो पहले सॉलिड होता है, बाद में लिक्विड बन जाता है और बाद में वो गैस भी बन जाता है। यानी कि इन शॉर्ट हम लोग क्या बोल सकते हैं, change of state of matter, change of क्या बोल सकते हैं, change of state of matter, यानी कि जो भी मैटर होता है उसका जो स्टेट है, यानी सॉलिड है, लिक्विड है, गैस है, वो चेंज भी हो सकता है और वो अपने ऊपर है कि हम उसको कैसा चेंज करना चाहते हैं। एग्जाम्पल बताऊंगा आप लोगों को बहुत बेहतरीन तरीके से और इतना ईजी लगेगा, बोलोगे कि सर ये तो मुझे पहले से ही पता था। अब जैसे कोई चीज सॉलिड है उसको हम लिक्विड बना सकते हैं, लिक्विड को गैस बना सकते हैं। कैसे? अब जैसे कि मेरे पास एक सॉलिड चीज लेता हूँ, कड़क चीज लेता हूँ मैं, आइस। आइस पता है, बर्फ, बर्फ होता है ना, घर में रेफ्रिजरेटर होगा उसमें बर्फ जम जाती है, आइस क्यूब्स भी हम जमाते हैं, करेक्ट है, आइसक्रीम बनाने के लिए या फिर कोई भी चीज करने के लिए। तो वो कड़क है, आइस मतलब कड़क है, तो वो क्या हो गया, वो सॉलिड हो गया। लेकिन जब आइस को हम लोग गर्म करेंगे यानी हीट करेंगे, क्या करेंगे, आइस को हम लोग जब हीट सप्लाई कर रहे हैं, गर्म कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी चीज लो और उससे गर्म करो उसको, तो वो क्या बन जाएगा दोस्तों, आइस बन जाएगा वाटर। क्या बन जाएगा, वो पानी बन जाएगा, करेक्ट है, पिघल जाएगा। बर्फ जो था वो पिघल के क्या बन गया, पानी बन गया, तो वाटर बन जाएगा। और उसको वाटर को फिर से मैं हीट करूं, पानी को फिर से हीट करो, एक पतीला ले लो, टोप जिसको बोलते हैं ना, टोप, पतीला होता है, पतीले के ऊपर पानी डाल दो और उसको गैस के ऊपर रख दो, गर्म होने दो। गर्म गर्म होते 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 वो क्या बन जाएगा दोस्तों, वाटर जो है वो बन जाएगा वाटर वेपर के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, यानी भाप बन जाएगा। तो ये आइस क्या था, ये था आपका सॉलिड। सॉलिड किसमें कन्वर्ट हो गया, वाटर क्या था, लिक्विड, लिक्विड में कन्वर्ट हो गया। और लिक्विड को फिर से आपने जब हीट किया तो वाटर वेपर क्या था, वाटर वेपर होता है गैस, तो वो गैस में कन्वर्ट हो गया। यानी कि anything Gets converted into another form, that is the fundamental thing. And कोई भी स्टेट ऑफ मैटर परमानेंट नहीं होता है, हम जो चाहे उसमें कन्वर्ट कर सकते हैं बहुत चीजें करने के बाद। अगर हमें सॉलिड को लिक्विड बनाना है, लिक्विड को गैस बनाना है, तो हमें हीट करना पड़ेगा। अब इसका उल्टा भी हो सकता है, जैसे मैंने बोला कि change of state of matter पढ़ रहे हैं तो सिर्फ सॉलिड से लिक्विड बन पाएगा, लिक्विड से गैस बन पाएगा, ऐसा है क्या? नहीं, गैस से भी आप सॉलिड बना सकते हो। अब यही गैस को क्या करो, वापस से कूल करो, गैस को क्या करो, वापस से कूल डाउन करो, तो ये जो गैस था ना फिर से क्या बन जाएगा, ये वाटर बन जाएगा, लिक्विड बन जाएगा। यही पानी को वापस से आप ठंडा करो, कूल मतलब क्या होता है, ठंडा करो, तो पानी को जब ठंडा करते हो तो क्या बन जाता है, फिर से बर्फ बन जाता है, यानी फिर से वो क्या बन जाएगा, आइस बन जाएगा, जो कि क्या है दोस्तों, सॉलिड है। ठीक है, तो इन शॉर्ट ये चीज को देखो, आइस था, आइस को गर्म किया तो पानी बन गया, पानी को गर्म किया तो वाटर वेपर बन गया, यानी solid gets converted into liquid, liquid gets converted into gas. ठीक है, लेकिन वही गैस को जब मैंने कूल डाउन किया, वही गैस को जब मैंने कूल डाउन किया, यानी वाटर वेपर को जब मैं ठंडा कर दूंगा तो वो पानी में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि वापस से गैस, गैस जो था, गैस कन्वर्ट हो गया किसके अंदर, लिक्विड के अंदर, liquids gets converted into solid, यानी कि वाटर जो है आपका आइस बन गया जब मैंने ठंडा किया। तो ये साइकिल चलता रहता है, और ये सिर्फ आइस के केस में नहीं होता, पानी, आइस और वाटर वेपर के केस में नहीं होता, हर एक केस में होता है। आप कोई भी एग्जाम्पल ले लो, ठीक है, बहुत सारे केस में आप देखोगे, जैसे आप एक सोना ले लो, सोना जो ये होता है, हम लोग ज्वेलरी पहनते हैं ना जो लेडीज लोग, सोने का, ठीक है। अब सोना क्या होता है, कड़क होता है, सॉलिड है। अब उसको मैं बहुत ज्यादा हीट करूंगा तो क्या बन जाएगा, सोने का लिक्विड बन जाएगा, यानी सॉलिड को लिक्विड बना सकते हैं। अब वो लिक्विड था, लिक्विड को ठंडा कर दिया तो क्या बन जाएगा, फिर से सॉलिड बन जाएगा। यानी कि सॉलिड को लिक्विड बनाना है तो गर्म करना पड़ेगा, लेकिन लिक्विड को जब सॉलिड बनाना है तो ठंडा करना पड़ेगा, उल्टा। समझ में आ गया? यही फंडा है change of state of matter का, और कुछ नहीं है इस चैप्टर के अंदर, जो धीरे धीरे हम लोग पढ़ेंगे। अभी तो बहुत बेसिक चीज पढ़ा रहा हूं, जो कंसेप्ट वाली जो चीजें हैं जो आपको याद रखनी है जिंदगी भर के लिए, कि आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई बोलेगा कि मुझे लिक्विड बनाना है, मेरे पास सॉलिड है, तो आप क्या बोलोगे, मुझे हीट करना पड़ेगा, गर्म करना पड़ेगा। कोई बोलेगा मेरे पास लिक्विड है उसको सॉलिड बनाना है, तो आप क्या बोलोगे कि मुझे ठंडा करना पड़ेगा। तो ये सब चीजें होती है। समझ में आ गया दोस्तों? यही जो चीजें हैं वो आपको ध्यान में रखनी है, और ये हमारे नेचर में अपने आप भी होता है। जैसे हम एक चीज जानते हैं, बारिश कैसे होता है, इसका फंडामेंटल चीजें आप जानते होंगे। तो क्या होता है सबसे पहले कि समुद्र का पानी जो होता है, वाटर, उसके ऊपर जब गर्मी के सीजन में बहुत ज़्यादा धूप लगता है, क्योंकि गर्मी के सीजन के बाद ही बारिश का सीजन आता है, करेक्ट है, ये आप जानते होंगे। तो वाटर को इतना हीट लगता है, इतना हीट लगता है कि वाटर जो है वो कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, वाटर वेपर के अंदर। जब ये वाटर वेपर में यानी कि क्या बन गया, ये गैस बन गया इन शॉर्ट। ये वाटर क्या था, लिक्विड था, वाटर क्या था, लिक्विड था। तो ये लिक्विड किसमें कन्वर्ट हो गया, गैस में कन्वर्ट हो गया, क्योंकि इतना हीट सप्लाई हुआ। एंड जब गैस जो है जब हवा में उड़ के जाएगा और क्लाउड्स का फॉर्मेशन कर लेगा, क्या बन जाता है ये, ये जो गैस है क्या बना लेता है, ऊपर चले जाता है ना, क्योंकि गैस तो उड़ता रहता है। तो गैस जब उड़ता रहेगा उड़ता रहेगा और जाके एक बार हाइट, जितना मैक्सिमम हाइट है वो चला जाएगा और क्या बना लेगा, क्लाउड्स बना लेगा। अब ये क्लाउड्स में क्या है, गैस के बादल है। ये क्लाउड में क्या है, गैस के बादल है। लेकिन वहां पे जाने के बाद होता है एक प्रोसेस जिसको हम लोग बोलते हैं कंडेंसेशन प्रोसेस। क्या बोलते हैं दोस्तों, कंडेंसेशन। कंडेंसेशन मतलब कूलिंग इफेक्ट। तो वहां पे हवाएं चलती रहती है और भी बहुत सारी जो हमारी अर्थ का रोटेशन है और बाकी जो चीज़ें हैं, विंड है, ये सब चीज़ की वजह से जो ये गैस था ना वो ठंडा होने लगेगा। अब वो जब ठंडा होने लगेगा तो उसमें एक ऐसा प्रेशर जनरेट हो जाएगा कि वो गैस जो आपका आप कन्वर्ट हो जाएगा किसके अंदर, वाटर के अंदर। और वाटर का प्रेशर इतना था कि वो ऊपर रुक नहीं पाएगा। अब वो धीरे धीरे बारिश के फॉर्म में क्या होएगा, नीचे गिरेगा और ये क्या हो गया, पानी गिर जाएगा। यानी पानी से गैस बना, पानी से भाप बना, वाटर वेपर बना, फिर से ठंडा होके फिर से पानी नीचे आया और फिर से वो समुद्र में गिरेगा, फिर से जब धूप पड़ेगी फिर से वो वाटर वेपर आएगा। यानी लिक्विड से गैस, गैस से लिक्विड, लिक्विड से गैस, गैस से लिक्विड बनता आ रहा है। तो ऐसे कई सारे चीजें, सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से सॉलिड, या फिर लिक्विड से गैस, गैस से लिक्विड, या फिर कभी-कभी सॉलिड से डायरेक्टली गैस। देखा एग्जाम्पल वैसा, ये भी एग्जाम्पल बता देता हूं। तो अगर आपने देखना है कि सॉलिड से कोई चीज बिना लिक्विड बने गैस बन जाए, तो ऐसे भी कुछ एग्जांपल्स है, जैसे कि आप जानते होंगे नैफ्थलीन बॉल्स। आपको पता है ऐसे गोल गोल ना व्हाइट कलर के बॉल्स होते हैं छोटे छोटे, जो हम लोग टॉयलेट्स में डालते हैं। आपने देखा होगा कभी पब्लिक टॉयलेट यूज करना जाके, तो उसमें छोटे छोटे ना ऐसे ये रहते हैं, नैफ्थलीन बॉल्स होते हैं, करेक्ट है। वो आपने देखा होगा कपड़े में भी डाला जाता है, छोटी छोटी गोलियां होती है, नैफ्थलीन बॉल्स बोलते हैं। वो क्या होता है, वो इसलिए डाला जाता है कि ताकि कीड़े वगैरह ना आए, और दूसरा चीज ये होता है कि स्मेल थोड़ा अच्छा करता है, उसलिए डाला जाता है, ठीक है, एक तरीके से इन्फेक्शन को रोकने के लिए। तो वो सॉलिड होता है, लेकिन धीरे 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 वो ऑटोमेटिकली क्या बन जाता है, गैस बन जाता है। क्यों? क्योंकि वो गायब हो जाता है। तो गायब हो गया मतलब क्या बन गया, वो गैस बन गया। तो वो धीरे धीरे क्या कन्वर्ट हो जाता है। कैम्फर का एग्जाम्पल है कपूर, पता है कपूर, कपूर जलाते हैं हम लोग भगवान की आरती जब करते हैं तो कपूर होता है, व्हाइट कलर का छोटा सा डब्बा में होता है, छोटे छोटे कपूर। अपने मम्मी को पूछना, कप, पापा को पूछना कपूर क्या होता है, जो हम लोग पूजा करने के टाइम यूज करते हैं आरती वगैरह में। उसको बस माचिस से जला दो, वो जल के गायब हो जाएगा। तो वो क्या हो गया, सॉलिड था, सॉलिड से वो डायरेक्टली जल के क्या हो गया, गैस में कन्वर्ट हो गया और वो हवा में उड़ गया। तो ये एग्जाम्पल है सॉलिड से गैस का, समझ में आ गया। तो ये सब चीज होता है जिसको सब्लिमेशन भी कहा जाता है। तो ये धीरे धीरे जो चीजें हैं ये हम लोग आगे आपको पढ़ाएंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है, समझ में आ गया। तो बस यही था दोस्तों हमारे आज का लेक्चर वीडियो, जिसमें हमने आपको बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लेन की। लेकिन पहला लेक्चर था, इसके लिए बहुत ज़्यादा लंबा लेक्चर नहीं लूंगा, ठीक है ना, क्योंकि आप जानते हो कि पहला लेक्चर कंसेप्ट के हिसाब से समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो छोटा सा वीडियो मैंने बनाया है जिसमें आपको पूरा इस चैप्टर का कंसेप्चुअल नॉलेज प्रोवाइड कर दिया। लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, लेक्चर बाय लेक्चर आगे बढ़ेंगे, आज लेक्चर नंबर वन पढ़ा है, कल लेक्चर नंबर टू लेके आऊंगा, थ्री लेके आऊंगा, तो वैसे वैसे और भी ज़्यादा एडवांस में इस चैप्टर के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं वो हम आपको पढ़ाएंगे। बस हमारे साथ आप लोग बने रहना और प्यार दिखाते रहना, थोड़ा सपोर्ट करते रहना, क्योंकि पहली बार हमारे चैनल पर हम सिक्स स्टैंडर्ड के लिए इतना सारा लगातार वीडियोस बना रहे हैं। बाकी सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं ये हमने पहले कंप्लीट करके रखा है। तो बाकी जो स्टूडेंट्स है, आपके जो फ्रेंड्स है, रिलेटिव्स है, उनको बोल देना कि यार आप लोग के लिए तो पहले से सब वीडियो प्रेजेंट है, बस जाके ढूंढना है, सर्च करना है, पढ़ाई करते रहना है बस। और जो लोग का बच गया है, जैसे पांचवी छठवीं वाले का बचा है, उनके लिए वीडियोस आते रहेंगे। ग्यारहवीं बारहवीं का और ज्यादा बेहतरीन तरीके से वीडियो आएगा, नई तरीके से आएगा। और जितना हम हो सके एडवांस लेवल पे भी जाने की कोशिश कर रहे हैं और बहुत सारे सरप्राइजेस भी आने बाकी है हमारे चैनल के ऊपर। बस आप लोग अपने बड़े भाई बहन, रिलेटिव, जितने भी फ्रेंड्स होंगे उनको बताते रहना कि हमारे चैनल पे क्या क्या हो रहा है और क्या क्या होने वाला है और क्या क्या चीज पहले से ही प्रेजेंट है। बस आपको ढूंढना है, पढ़ाई करते रहना है, कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करते रहना है और टॉपर बनना है और अपने स्कूल में फर्स्ट रैंक निकाल के दिखाना है, ठीक है दोस्तों। तो चलो बस आज के लिए ये वीडियो इतना ही। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है, यूजफुल लगा है, तो प्लीज हमारी इस वीडियो को लाइक कर देना। नीचे एक छोटा सा लाइक बटन होता है, Like कर दोगे तो हमें मोटिवेशन मिल जाएगा दोस्तों, तो लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। बाजू में शेयर बटन होता है, शेयर करोगे अपने दोस्तों के साथ जिधर भी सोशल मीडिया है वहां पे शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन भी दिख रहा होगा रेड कलर में, अगर आपने सब्सक्राइब किया होगा तो बहुत अच्छी बात है, thank you so much. लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो फटाफट से वो सब्सक्राइब बटन को दबा दो और बाजू में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.